हेलो स्टूडेंट्स, आज हम class3rd की togetherwith moralvalues का unit9kindness पढ़ेंगे। इस चैप्टर का हम हिंदी में लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन समझेंगे। चैप्टर को अच्छे से समझने के लिए चैप्टर को लास्ट तक ज़रूर देखें। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। A man was lying on the road side. एक आदमी सड़क के किनारे ज़मीन पर पड़ा हुआ था। He was wounded, वो ज़ख्मी हालत में था। एंड वॉज लाइंग अनकॉन्शियस, और वो बेहोशी की हालत में पड़ा हुआ था। यानी कि जो आदमी सड़क के किनारे पड़ा था वो ज़ख्मी था, यानी वुंडेड, वुंडेड का मतलब हो गया ज़ख्मी, और अनकॉन्शियस था, अनकॉन्शियस का मतलब हो गया बेहोशी की हालत में। A traveller came from the opposite side and went near the man. एक आदमी वो उस रास्ते से जो निकल रहा था वो सड़क के ऑपोजिट साइड से जा रहा था और वो उस आदमी के पास जाकर उसको देखता है। He looked here and there and then searched his coat pockets. वो उस आदमी को पूरा तरह से देखता है और उसकी कोट की पॉकेट्स को सर्च करने लगता है। He did not find anything. उस आदमी को उसकी पॉकेट्स में कुछ भी नहीं मिलता। There was a bag lying near the man. उस आदमी के पास ही एक बैग पड़ा होता है ज़मीन पर। He searched the bag, found some papers, a good pen and a knife. वो आदमी जब उसका बैग ढूंढ देखता है, उस बैग के अंदर कुछ पेपर्स पड़े होते हैं, एक अच्छा सा पेन पड़ा होता है और एक चाकू पड़ा होता है। He threw down the bag after taking the pen and knife and left. फिर वो आदमी उस बैग में से पेन और नाइफ़ को निकाल लेता है और उस बैग को वहीं फेंक कर चला जाता है। यानी कि वो आदमी उस पड़े, ज़मीन में पड़े हुए आदमी की मदद नहीं करता, उसका सामान लेता है और वहाँ से चला जाता है। Then came another well to do man in a car. फिर थोड़ी देर बाद एक वेल टू do यानी अच्छा खासा कमाने वाला आदमी अपनी गाड़ी से उस रास्ते से निकल रहा होता है। He slowed down seeing the wounded man and thought of taking him to hospital. फिर वो आदमी उस जो कार वाला आदमी होता है वो ज़ख्मी हालत वाले आदमी को देखता है और उसके मन में विचार आता है कि मैं इसको हॉस्पिटल ले जाता हूँ। But he changed his mind soon because the blood might stain his car. फिर उसके मन में विचार आता है कि चलो रहने दो, नहीं लेके जाता क्योंकि इसके जो शरीर से जो खून निकल रहे हैं, निकल रहा है, उससे मेरी कार गंदी हो जाएगी। सो ही ड्रोव अवे, और फिर वो वहाँ से गाड़ी चला के चला जाता है। Ajay and Hitesh were going home from school. Ajay और हितेश दो लड़के होते हैं जो स्कूल से घर वापस जा रहे होते हैं। They were on the cycle. वो दोनों ही साइकिल पर सवार होते हैं। They saw the man and stopped. वो दोनों ही मैन को देखते हैं, वो जो आदमी होता है ज़मीन पर गिरा हुआ उसको देखते हैं और वहाँ जाकर रुक जाते हैं। They saw that he was wounded. वो देखते हैं कि उसको बहुत चोटें आई हुई हैं, ज़ख्मी है वो। They thought that they should help him. Hitesh और अजय दोनों ही सोचते हैं कि उन दोनों को इस आदमी की मदद करनी चाहिए। They went near him and examined him. वो दोनों उस आदमी के पास जाते हैं और उसको चेक करते हैं कि कहाँ कहाँ क्या क्या इसको लगा है।
Ajay had a water bottle. Ajay के पास एक पानी की बॉटल होती है। He sprinkled some water on the man's face and wiped the man's face with his handkerchief. फिर अजय अपनी बॉटल का पानी उस आदमी के चेहरे पर स्प्रिंकल करता है, यानी पानी डालता है उसके चेहरे पर उसको जगाने के लिए, होश में लाने के लिए, और फिर उसका मुंह हैंकरचीफ यानी हैंकी से साफ कर देता है। The man opened his eyes. जब मुंह में पानी डाला जाता है तो फिर आंखें जो होती हैं उस आदमी की खुल जाती हैं, यानी वो बेहोशी की हालत से दोबारा से ठीक हो जाता है। Ajay asked, Uncle, what happened? The man said, some men came, beat me and snatched my purse. Ajay पूछता है कि अंकल आपके साथ क्या हुआ था? तो मैन बताता है, आदमी बताता है कि कुछ आदमी आए, उन्होंने मुझे मारा। बीट का मतलब हो गया मारना, उन्होंने मुझे मारा एंड स्नैच्ड माई पर्स, और मेरा पर्स छीन लिया, यानी स्नैच का मीनिंग हो गया छीनना। तो आदमी आए, उन्होंने उस आदमी को मारा पीटा और उसके, उसका पर्स जो था वो छीन कर भाग गए। Hitesh said, I will go and call an ambulance. Hitesh कहता है ठीक है मैं जाता हूँ और मैं एक एम्बुलेंस बुला कर लाता हूँ। The ambulance came in a few minutes and took the man to the hospital. फिर एम्बुलेंस आती है कुछ ही मिनटों में और उस आदमी को हॉस्पिटल ले जाती है। The man said, you are honest and kind hearted. फिर मैन कहता है तुम बहुत सच्चे दिल वाले हो और बहुत तुम्हारा दिल जो है बहुत साफ़ है, बहुत अच्छे हो तुम दोनों। You helped me when nobody bothered about me. तुम दोनों ने मेरी तब हेल्प करी जब किसी को मेरी परवाह ही नहीं थी। बॉदर्ड का मतलब परवाह होना। ही थैंक्ड देम, और वो आदमी उन दोनों की को बहुत थैंक यू बोलता है कि थैंक यू मुझे बचाने के लिए। Kindness is a great virtue, यानी कि किसी के प्रति KINDNESS रखना एक बहुत अच्छा वर्च्यू होता है। हमें सबकी हेल्प करनी चाहिए, जितनी हेल्प हम कर सकते हैं उतनी हेल्प हमें हर इंसान की हमेशा करनी चाहिए। तो स्टूडेंट्स, आपको इस चैप्टर की एक्सप्लेनेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड्स तक ज़रूर शेयर करें। Thank you.